नमस्कार। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की एक अनूठी पहल AICTE इनसाइट्स में आपका स्वागत है। मैं हूं इरम जैदी। उच्च शिक्षा हासिल कर रहे छात्र छात्राओं की आर्थिक और अन्य तरह की सहायता के लिए केंद्र सरकार के सहयोग से AICTE ने अनेक योजनाएं शुरू की हैं। इन योजनाओं के तहत जहां ज़रूरतमंद छात्रों को स्कॉलरशिप के माध्यम से आर्थिक सहायता दी जाती है, वहीं कोर्स पूरा होने के बाद प्लेसमेंट में भी छात्रों की मदद की जाती है। इसके अलावा छात्रों को अपना स्टार्टअप शुरू करने से लेकर विदेश में इंटर्नशिप करने जैसे अनेक सुनहरे मौके भी दिए जाते हैं। आज हम जिस विशेष योजना की जानकारी आपको देंगे उसका नाम है PM-USP यानी प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा प्रोत्साहन योजना। जम्मू कश्मीर और लद्दाख के छात्र छात्राओं के लिए शुरू की गई इस योजना के बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ एक खास मेहमान मौजूद हैं, जिन्होंने इस योजना को सफल बनाने में अहम भूमिका निभाई है। हमारे विशेष अतिथि हैं SSSJKL प्रकोष्ठ के निदेशक श्री Kunaljeet Singh ji. सर, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
धन्यवाद इरम जी।
सर ने वर्ष 2022 में निदेशक के पद पर AICTE ज्वाइन किया। सर ने रेगुलेशन ब्यूरो, छात्रवृत्ति और अनुदान ब्यूरो और आंतरिक लेखा परीक्षा ब्यूरोज में भी निदेशक के रूप में कार्य किया है। सर, इनसाइट शो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद इरम जी।
सर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि ए आई सी ये PM-USP क्या है और SSSJKL scheme के बारे में हमें कुछ विस्तार से बताए बताइए।
जैसा कि आपने बताया अभी श्रोताओं को कि PM-USP एक स्कीम है, प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षण प्रोत्साहन योजना। उसके अंतर्गत एक SSSJKL scheme है, special scholarship scheme for Jammu and Kashmir and Ladakh के बच्चों के लिए, जो कि लद्दाख और जम्मू कश्मीर के बच्चे हैं, उनको जम्मू कश्मीर और लद्दाख से बाहर पढ़ने के लिए ये स्कीम दी गई है भारत सरकार की तरफ से। और ये 2011-12 में भारत सरकार की तरफ से एक ये बेहतरीन स्कीम है, जिससे कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बच्चे पूरे देश के प्रतिष्ठित कॉलेजों में पढ़ सकें।
जी सर। जी सर।
ये 2012 और 13 में AICTE के अंदर अंतर्गत आई, जिसको अब इम्प्लीमेंटेशन AICTE कर रहा है।
ओके। और सर, और कुछ इसके इस स्कीम के बारे में आप हमें अगर बताना चाहें तो?
मैं बताना चाहूँगा कि इस स्कीम के अंतर्गत हर साल हम 5000 बच्चों को स्कॉलरशिप देते हैं और इस स्कीम के अंदर केवल हम इंजीनियरिंग कॉलेज के बच्चों को नहीं देते स्कॉलरशिप, इसके अंदर सभी स्ट्रीम के बच्चे आते हैं, जैसे कि इंजीनियरिंग भी है इसमें अंदर, फार्मेसी भी है, और आपका नर्सिंग के लिए भी बच्चे हैं और BA, BSc professional course plus आपका जो जनरल कोर्सेज हैं उसके लिए भी स्कॉलरशिप दी जाती है और इसके अंदर सौ अलग से स्कॉलरशिप मेडिकल स्टूडेंट्स को भी दी जाती है।
अच्छा। अच्छा। ओके, ऐसा नहीं है कि इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स ही इसका फ़ायदा उठाएँगे, बाकी स्ट्रीम के स्टूडेंट्स को भी इस स्कीम का इक्वल बेनिफिट देते हैं।
बिल्कुल, और इसके अंदर जो हमारी मैंने आपको बताया पाँच हज़ार स्कॉलरशिप है हमारी, उसके अंदर हमने उसको बाइफरगेट कर रखा है स्कॉलरशिप्स को।
जी सर।
जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा जो हमारे प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, जैसे इंजीनियरिंग हो गया, nursing, pharmacy, hotel management, architecture, इसके अंदर हम पाँच हज़ार में से दो हज़ार आठ सौ तीस two thousand eight hundred thirty scholarships देते हैं केवल इसी प्रोफेशनल कोर्सेज को।
जी सर। हाँ। ओके। अच्छा।
और टू थाउजेंड सेवेंटी जो हम देते हैं जनरल कोर्सेज के लिए देते हैं, जैसे बीए हो गया आपका, बीएससी हो गया, तो जितने भी जनरल कोर्सेज हैं उसके अंदर हम दो हज़ार सत्तर स्कॉलरशिप्स।
हम्म। हम्म। एक प्रॉपर आपने लिमिट्स बनाई हुई हैं, सीट्स
हाँ, प्रॉपर ये एक पूरा बाइफरगेट करके सीट्स का हमने कर रखा है कि हर स्ट्रीम के बच्चे को पूरा फ़ायदा मिले।
ओके। पूरा फ़ायदा मिले।
और सौ जो सीट्स हैं हमारी वो मेडिकल कॉलेज के बच्चों, जैसे M B B S, B D S जो बच्चे करते हैं, सो उनके लिए हमने अलग से पाँच हज़ार के अंदर से हमने बाइफरगेट कर रखा है।
जी, जी सर। हाँ। मतलब सभी बच्चों को इसका इक्वल फ़ायदा मिलता है।
सभी बच्चों को इक्वल फ़ायदा मिलना चाहिए स्कीम का।
जी सर।
ये पूरे भारत सरकार का एक कोशिश है कि जो हमारे जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बच्चे हैं जो अच्छी एजुकेशन से वंचित हैं वहाँ पे, उनको देश के प्रतिष्ठित कॉलेजों के अंदर एडमिशन दे के उनका एजुकेशन का ध्यान रखा जाए।
जी सर। उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा। जी सर। अ, सर इस योजना का लाभ किस शैक्षणिक योग्यता के छात्र उठा सकते हैं?
इस योजना का लाभ बेसिकली जिन्होंने बारहवीं टेन प्लस टू जो होती है, जिसे हम कहते हैं टेन प्लस टू करी हो, और बेसिकली वहीं से जम्मू और कश्मीर और लद्दाख के स्कूलों से जेके बोस या फिर सीबीएसई के स्कूलों से करी हो, जो वो पढ़ें वो केवल और केवल वहीं से ही जम्मू और कश्मीर और लद्दाख में ही का ही स्टूडेंट होना चाहिए।
जी। हम्म। अच्छा। अच्छा, ये एक लिमिट है हमारी तरफ।
हाँ जी, ये एक लिमिट है, प्राइमरी उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट है स्कीम की कि जो भी स्टूडेंट जेके बोस से और सीबीएसई से केवल उन्हीं को स्कूल से जो कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख में हो।
हम्म। हम्म। अच्छा, वो ही इसका लाभ उठा सकते हैं।
हाँ, अगर कोई बच्चा जम्मू कश्मीर का है और उसने अगर ट्वेल्थ करी है बाहर से, जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बाहर से, तो वो स्कीम का लाभ नहीं उठा पाएगा।
हम्म। जी सर। ओके। अ, सर इस योजना में अप्लाई करने के लिए कोई एक प्रॉपर प्रक्रिया जो आप यूज़ करते हैं, जिस तरह से बच्चे आवेदन कर सकते हैं, कृपया उसके बारे में भी बताइए।
देखिए, जैसे हर साल की भांति हम हर साल हमारे जो AICTE का पोर्टल है उसके ऊपर हम बच्चों से रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, जिसकी ये जानकारी हर साल हमारे AICTE के पोर्टल पे और जो वेबसाइट है उस पर हम दिखा देते हैं बच्चों को।
अच्छा। जी।
और जो जो वहाँ के अच्छे अखबार हैं वहाँ पर भी हम उन बच्चों को उसके माध्यम से उनको बताते हैं कि रजिस्ट्रेशन का टाइम स्टार्ट हो चुका है।
जी सर।
अच्छा।
सबसे पहले बच्चे को हमारे पोर्टल पे आके रजिस्ट्रेशन करना होता है इसके अंदर।
जी।
उसके बाद हम रजिस्ट्रेशन के बाद जब वो रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, उसके बाद उनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है।
हम्म।
उन्हीं के जम्मू कश्मीर और लद्दाख के स्कूलों के अंदर ही फैसिलिटेशन सेंटर्स हैं हमारे, जो हमने उनकी सरकारों के साथ मिलकर बनाए हुए हैं।
अच्छा। जी।
तो वहाँ पे उन बच्चे जाके अपना फिर डॉक्यूमेंट को वेरीफाई कराते हैं।
अच्छा।
वेरीफाई जब हो जाता है उनका डॉक्यूमेंट वहाँ पे, तो हमारे पोर्टल पे अपडेट हो जाता है। उसके बाद फिर हम उनकी मेरिट लिस्ट बनाते हैं स्टूडेंट्स की, ट्वेल्थ के मार्क्स के बेस पे।
अच्छा। ओके।
जब मेरिट लिस्ट बन जाती है फिर हम उसको शो करते हैं उनके वेबसाइट पे कि ये आपकी मेरिट लिस्ट है। उसके बाद फिर हम उनकी चॉइस फिलिंग करते हैं।
ओके।
बच्चों को फिर हम कॉलेजेस दिखाते हैं कि वो देश के जो प्रतिष्ठित कॉलेज हैं जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं,
अच्छा। हम्म हम्म।
जितने भी नामचीन कॉलेज हैं इस देश के अच्छे से अच्छे, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
जी।
और उसके साथ जब वो बच्चे उनको देख के अपनी चॉइस फिलिंग करते हैं और उसके बाद जब जो चॉइस फिलिंग के बाद उनकी मेरिट के आधार पे उन्हें जब एडमिशन मिल जाता है तो फिर वो कॉलेज में जाके अपनी ज्वाइनिंग देते हैं।
अच्छा। हम्म। जी।
और जब कॉलेज उनके फिर दोबारा डॉक्यूमेंट चेक करते हैं सारे के सारे, और जब कॉलेज सेटिस्फाइड हो जाता है कि उन्होंने कॉलेज की सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा किया है, उस यूनिवर्सिटी का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा किया है, उसके बाद कॉलेज एक ज्वाइनिंग लेटर पे साइन करके, बच्चे के साइन करके, हाँ, वो हमारे पोर्टल पे अपलोड करता है।
अच्छा। हम्म। हम्म। इशू कर देते हैं।
उसके बाद उनकी प्रक्रिया पूरी ख़त्म हो जाती है।
हम्म।
जैसे ही वो अपलोड होता है उनका ज्वाइनिंग रिपोर्ट हमारी तरफ से वो हमारे स्कॉलरशिप पोर्टल पे आ जाता है, वो वैलिड हो जाते हैं और वो हकदार होते हैं स्कॉलरशिप के।
हम्म। आ जाते हैं, वो वैलिड हो जाते हैं आप इस स्कॉलरशिप के लिए।
और इसमें एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जैसे आपने स्कॉलरशिप का पूछा था तो मैंने आपको बताया था बाइफर्गेशन कैसे है, और दूसरा ये कि इसके अंदर जो हम स्कॉलरशिप देते हैं, जो प्रोफेशनल कॉलेजेस हैं, इंजीनियरिंग जैसे मैंने बताया आपको, फार्मेसी बताया, तो इनकी जो हम देते हैं एकेडमिक फ़ीस बच्चों को, एकेडमिक फ़ीस का कैप लगा रखा है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये, Maximum one lakh twenty five thousand हम देते हैं बच्चों को।
अच्छा। जी। हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म।
और जो विलिंगनेस कॉलेज होते हैं वो इससे फालतू बच्चों से ले भी नहीं सकते।
अच्छा।
हाँ, अगर उनकी फ़ीस उससे कम है तो उनको कम जाएगी, अगर एक लाख पच्चीस हज़ार से ज़्यादा फ़ीस है तो हम केवल एक लाख पच्चीस हज़ार ही देंगे और वो बच्चों से कुछ चार्ज नहीं करते।
हम्म।
और एकेडमिक फ़ीस एक लाख पच्चीस हज़ार है प्रोफेशनल कॉलेज के लिए, और जो हमारे ये अपने जनरल कॉलेजेस हैं उनकी थर्टी थाउजेंड है।
अच्छा। जी सर। ओके।
हाँ जी, तो ये एकेडमिक फ़ीस हम डायरेक्ट कॉलेजेस को देते हैं।
ओके। अ, सर, इस योजना के तहत जम्मू और कश्मीर और लद्दाख के जो भी छात्र हैं वो किस प्रकार के शिक्षण संस्थानों में एडमिशन ले सकते हैं, किस प्रकार के कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं?
देखिए, इस योजना के तहत हम देश के जो नामचीन और प्रतिष्ठित कॉलेजेस हैं हम उन्हीं को ही अपने साथ जोड़ते हैं।
हम्म।
हम कॉलेजेस से विलिंगनेस लेते हैं कि कौन-कौन सा इंस्टीट्यूट हमारे इस स्कीम के साथ जुड़ना चाहता है, लेकिन उसका भी एक क्राइटेरिया है।
अच्छा। अच्छा।
सबसे पहला क्राइटेरिया ये है कि वो कॉलेजेस जिनके कोर्सेज N B A fifty percent accredited हैं वो हमारे उस पर साथ आएंगे हमारे, एनरोल कर सकते हैं हमारे पोर्टल पे, कॉलेज के उस पर।
हम्म। एनरोल कर सकते हैं। जी सर। जी।
दूसरा जो N I R F ranking है उसमें टॉप हंड्रेड कॉलेजेस को है, और जो नेक थ्री पॉइंट ज़ीरो से ऊपर है, नेक पॉइंट थ्री ज़ीरो या फिर उससे ज़्यादा जिनके पास स्कोर है नेक का, वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं।
अच्छा। हम्म। जी सर, जी।
तो हम पहले ही एक ऐसा हमने लक्ष्मण रेखा जिसे हम कहते हैं बना रखी है, जिससे कि देश के प्रतिष्ठित कॉलेज ही हमारे साथ आएंगे।
ओके। हाँ, जी सर। अच्छा, बच्चों को ऑफ, ऑफर मिलता है लेकिन अच्छे कॉलेजेस का ही मिलता है, ऐसा नहीं है कि उनकी स्कॉलरशिप की वजह से किसी तरह से भी उनकी शिक्षा में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, बेस्ट कॉलेज ही दिए जाते हैं।
बिल्कुल। नहीं नहीं, शिक्षा के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। सबसे पहले हम उनको पहले ही बेस्ट कॉलेजेस को चिन्हित कर लेते हैं, उसके बाद ही हम वो बच्चों को दिखते हैं विलिंगनेस के अंदर।
हाँ। स्कॉलरशिप भी प्लस उनको एक अच्छे शिक्षण संस्थान का भी ऑप्शन मिल जाता है कि
बिल्कुल। बिल्कुल ठीक कहा आपने कि उनको एक अच्छी स्कॉलरशिप भी मिल रही है, देश की बेहतरीन स्कॉलरशिप, और साथ में प्रतिष्ठित कॉलेजों के अंदर पढ़ने का मौका भी मिल रहा है।
जी। जी सर। मौका भी मिल रहा है। ये तो बहुत अच्छी एक, अच्छी एक अनूठी पहल, जैसा मैंने शुरू में ही कहा था, तो मैंने सच कहा था कि अनूठी पहल ही है ये।
बिल बिल्कुल। और एक सबसे बड़ी चीज़ है कि जो हमारे जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बच्चे हैं वो पूरे देश में पढ़ते हैं, तो उनको पूरे देश की कल्चर का भी पता चलता है और दूसरे देश को भी ये पता चलता है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख की कल्चर क्या है।
जी सर। हम्म। बाकी सारे प्रदेश जो हैं वो जान पाते हैं कि वहाँ के बच्चे कितने टैलेंटेड हैं।
तो इससे बिल्कुल। तो सही मायने में स्कीम के थ्रू हम नेशनल इंटीग्रेशन कर रहे हैं।
जी। इंटीग्रेशन कर रहे हैं, बिल्कुल सर।
जी।
अ, सर, यदि किसी छात्र ने किसी अन्य योजना के लिए आवेदन किया हुआ है या कोई और अन्य योजना का वो लाभ पहले से उठा रहा है, तो क्या वो तब भी इस स्कीम में आवेदन कर सकता है?
देखिए, जैसा कि मैंने आपने सही एक प्रश्न किया है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि एक जगह स्कॉलरशिप में एनरोल कर लेते हैं और फिर दूसरी स्कॉलरशिप भी लेते हैं।
जी। जी सर।
लेकिन अब जो सरकार ने बड़ा एनएसपी पोर्टल है उसके अंतर्गत आप एक ही वक्त पे एक ही स्कॉलरशिप ले सकते हैं।
जी सर। अच्छा।
वो बच्चे को डिसाइड करना है कि उसको कौन सी स्कॉलरशिप लेनी है।
हाँ।
अगर किसी स्टूडेंट ने एक वक्त पे एक स्कॉलरशिप में एनरोल कर रखा है और साथ में वो दूसरी स्कॉलरशिप पे जाता है तो उसकी वो स्कॉलरशिप रद्द हो जाती है, क्योंकि वो एनएसपी के जब डी डुप्लीकेशन के अंदर वो पकड़ा जाता है।
हम्म।
तो इसलिए मैं सभी बच्चों को ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको कोई भी स्कॉलरशिप लेनी है तो केवल एक वक्त पे आप एक ही स्कॉलरशिप लें, अन्यथा आपको दिक्कत होगी, आपका एडमिशन भी कैंसिल होगा और आपकी स्कॉलरशिप भी वापस ली जाएगी। तो इसलिए मैं आपको ये जो आपका स-, जो सवाल है उसका यही जवाब है कि एक ही वक्त पे एक ही स्कॉलरशिप दी जाएगी और ये स-, भारत सरकार की ही तरफ से पहल है।
एक ही स्कॉलरशिप।
इसलिए मैं सभी बच्चों से दोबारा यही गुजारिश करूंगा कि आप एक वक्त पे एक ही स्कॉलरशिप का लाभ उठाएं।
ठीक है सर, ये बिल्कुल ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि आप डबल डबल बेनिफिट उठाने का अगर आप इरादा करते हैं तो आपका दोनों बेनिफिट चले जाएंगे, ऐसा उन्हें कोई लाभ नहीं मिलने वाला है। ये उनके दिमाग में क्लियर होना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल। ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, क्योंकि कुछ एनजीओज होते हैं, कुछ उनको स्टूडेंट्स एक कच्ची मिट्टी की तरह होता है, वो बच्चे, उस बच्चे को पता नहीं होता, तो कुछ लोग उनको भ्रमित कर देते हैं कि आप पता नहीं चलेगा, आप यहाँ से भी ले लीजिए स्कॉलरशिप, वहाँ से भी ले लीजिए।
बिल्कुल सर। जी सर। हम्म। जी।
तो इसलिए आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया कि मैं बताना चाहूँगा कि ऐसा किसी भी स्कॉलरशिप में नहीं हो सकता, केवल P M triple S B नहीं, कोई भी स्कॉलरशिप में आप जाएं तो केवल एक ही स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें, दूसरे के लिए ना करें।
ठीक है सर।
अ, सर इस योजना में जब आप बच्चों की शॉर्टलिस्टिंग होती है या मेरिट बनती है या चयन उनका किया जाता है तो उसकी कोई प्रॉपर प्रक्रिया फॉलो की जाती है, कोई प्रॉपर प्रक्रिया, कोई तरीका होता है, किस तरह से होता है?
देखिए, जो ये स्कॉलरशिप है इसके बेसिक क्राइटेरिया हैं जिसे हम फॉलो करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
सबसे पहला तो इसमें ये है कि वो बच्चा जे एंड के या लद्दाख का डोमिसाइल होना चाहिए।
हम्म।
दूसरा, उसकी जो बारहवीं जो मैंने पहले ही बताया था, उसकी जो ट्वेल्थ है जे एंड के से या फिर लद्दाख से ही पास होना चाहिए।
जी सर। ओके।
उसका जो जे के बोस या सी बी एस ई जो भी बोर्ड है उससे कोई वो नहीं है, लेकिन उसका स्कूल जे जम्मू एंड कश्मीर या लद्दाख में होना चाहिए।
जी। जी। ठीक।
तीसरा, जो उसकी फैमिली इनकम है वो आठ लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
जी।
तो ये बेसिक क्राइटेरिया हैं जिसके बेस के ऊपर हम बच्चे का चयनित करते हैं।
अच्छा। ओके।
जो ये बच्चे इनको फुलफिल करते हैं वही बच्चे इसके लिए शॉर्टलिस्ट होंगे।
हम्म। शॉर्टलिस्ट होंगे।
और दूसरा, इसके अंदर केवल हम ट्वेल्थ के बेस पे ही नहीं देते, इंजीनियरिंग के अंदर हम लेटरल एंट्री में भी बच्चों को एडमिशन देते हैं।
ठीक। अच्छा।
वो जो पॉलिटेक्निक से जिन्होंने डिप्लोमा किया होता है वो डायरेक्ट थर्ड ईयर के लिए एलिजिबल, सेकंड ईयर के लिए एलिजिबल होते हैं।
जी, जी सर, जी, हाँ। अच्छा, लेटरल एंट्री का भी ऑप्शन है।
लेटरल एंट्री का भी ऑप्शन है इसके अंदर, बशर्ते वो पॉलिटेक्निक भी जम्मू कश्मीर और लद्दाख का ही होना चाहिए, उसके बाहर का नहीं होना चाहिए।
अच्छा।
तो ये बेसिक क्राइटेरिया है जिसके बेस पे हम उनका चयन करते हैं।
ओके। सर मान लीजिए किसी स्टूडेंट ने ये सारे क्राइटेरिया फुलफिल करते हुए एप्लीकेशन अप्लाई कर दी है, तो कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें बाद में उनकी एप्लीकेशन रद्द हो जाती है या कैंसिल हो जाती है, कोई भी ऐसे कारण जो सामने आते हों?
देखिए कि जो भी बच्चा हमारे स्कीम में आएगा तो सबसे पहला तो मैंडेटरी है कि वही उन्हीं बच्चों को ये स्कॉलरशिप मिलेगी जिन्होंने हमारे पोर्टल के ऊपर रजिस्टर्ड करा रखा होगा, रजिस्ट्रेशन करा रखा।
हम्म। जी सर।
दूसरा, हम किसी भी ओपन यूनिवर्सिटी के लिए किसी बच्चे का एडमिशन नहीं करते।
हम्म। जी सर।
अगर कोई बच्चा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करता तो भी हम उसको स्कॉलरशिप नहीं दे सकते।
जी।
अगला है कि अगर किसी बच्चे को हमने ए कॉलेज अपलोड किया है, अगर उसने ए कॉलेज में एडमिशन ना लेके बी में ले लिया तो भी हम उसको कैंसिल कर देते हैं।
हम्म। जी सर। कैंसिल कर सक अच्छा।
कोई बच्चे को किसी काउंसलिंग के थ्रू कोई कोर्स मिला है और उसने अपनी मर्जी से कोर्स बदल लिया तो भी हम उस बच्चे को फिर स्कॉलरशिप नहीं देते, वो कैंसिल हो जाएगी।
जी सर। अच्छा। नहीं देंगे, वो कैंसिल हो जाएगी।
तो इसलिए बच्चों के छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए।
अच्छा।
और दूसरा कि कुछ बच्चे, जैसे मैं इसमें एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि मैं ये कहना चाहूँगा सभी विद्यार्थियों से जो भी मेरी बात को सुनेंगे कि जब भी आप कोई भी काउंसलिंग में जाएं तो जब भी किसी कॉलेज का चयन करें, सोच समझ के आप उसको काउंसलिंग, उस कॉलेज को चयन करें, उसकी सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज को चेक करें और ये देखें कि उस कॉलेज का क्या पर्टिकुलर क्राइटेरिया है। क्योंकि कभी-कभी किसी कॉलेज का अलग क्राइटेरिया होता है, कहीं पे कोई चीज़ कंपलसरी होती है, कहीं पे कोई एग्ज़ाम कंपलसरी नहीं होता।
जी। जी सर। हम्म।
जैसे आई I T G का है, आई I T G का है, और कोई इंस्टीट्यूट लेता है, कोई नहीं लेता।
जी। जी सर।
ठीक है, नर्सिंग काउंसिल के अपने क्राइटेरिया हैं।
जी सर।
तो मैं स्टूडेंट से कहना चाहूँगी, जब भी आप किसी भी इंस्टीट्यूट को आप चॉइस फिलिंग में जाएँ तो पहले चेक कर लें उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है।
हाँ, वो सारी चीज़ें पहले ही चेक कर लें।
अगर बिल्कुल, अगर आपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक नहीं किया तो आप अगर आप वहाँ जाएँगे और आप उसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे तो भी आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा।
बाद में फिर समस्या आएगी उनको।
फिर बाद में समस्या आती है, काफ़ी बच्चों को आती है, फिर वो कहते हैं उस टाइम हमने देखा नहीं, तो इसलिए उनको देखना सबसे पहले ज़रूरी है।
हुँ। हुँ। तो इसीलिए आप ये बात बार-बार हाइलाइट कर रहे हैं कि सोच समझ के कॉलेज का चयन करें।
मैं इसलिए बार बार ये हाईलाइट कर रहा हूँ कि सोच समझ के बिल्कुल, इसमें दो नुकसान होते हैं, एक तो आपका खुद का होगा और एक दूसरा उस बच्चे का होगा जो उस कॉलेज में लेना चाहता था कि वो वाली उसकी सीट भी ख़राब कर रहे हैं।
जी सर। जी। आप उसकी भी सीट जी सर, जी सर। सर कितना अमाउंट इस स्कॉलरशिप में दिया जाता है बच्चों को?
देखिए, इस स्कॉलरशिप में मैं फिर दोबारा एक बार ये कहना चाहूँगा कि देश की सबसे बेहतरीन स्कॉलरशिप है। इसके अंदर हम एकेडमिक फ़ीस के साथ मेंटेनेंस फ़ीस भी देते हैं।
अच्छा।
जैसे एकेडमिक फ़ीस मैंने आपको बताया कि एक लाख पच्चीस हज़ार की कैपिंग है प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए और तीस हज़ार रुपये है आपका इसके लिए जो जनरल कोर्सेज हैं उसके लिए।
हुँ। जी सर। जी सर। जी सर।
साथ में हर बच्चे को हम एक लाख रुपए साल के मेंटेनेंस फ़ीस देते हैं, जो दस किश्तों में दस दस हज़ार की आपको साल में मिलती है।
हुँ। यही मेरा अगला प्रश्न था कि एक बार में सारा अमाउंट, सारी स्कॉलरशिप दे दी जाती है या कोई इंस्टॉलमेंट में, किस्तों में?
नहीं, इंस्टीट्यूट की जो फ़ीस होती है वो हम इंस्टीट्यूट को एक साथ देते हैं, जो एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये तीस हज़ार रुपये।
जी। अच्छा। जी सर।
बच्चे को हम दस इंस्टॉलमेंट दस दस हज़ार रुपये देते हैं, जो कि हम इसको मेंटेनेंस फ़ीस कहते हैं।
हुँ।
और मेंटेनेंस फ़ीस बेसिकली उस बच्चे की पढ़ाई के लिए, लिखाई के लिए और उसके खाने के लिए जो भी उसकी मेस चार्जेस हैं वो है, बाकी खर्चों के लिए तो महीने के दस हज़ार रुपये उसको स्कीम के थ्रू मिलते हैं कि जो उसकी पढ़ाई में कोई भी बाधा ना आए।
जी। बाकी खर्चे हैं उनके। जी सर। जी। किसी तरह की भी बाधा नहीं है।
बिल्कुल।
ये पूरा ध्यान रखा गया है इस स्कॉलरशिप में कि बच्चे की पढ़ाई से लेके उसकी जो बाकी साथ में ज़रूरतें होती हैं, क्योंकि वो अपना एक स्टेट छोड़ के दूसरे स्टेट में स्टडीज़ कर रहे हैं, तो उन चीज़ों का भी पूरा ख़्याल इस स्कीम में रखा गया है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
सर ये अमाउंट बच्चों को मिलता कैसे है? उनके सीधे उनके कॉलेज के अकाउंट में जाता है या बच्चों के अकाउंट में जाता है और किस तरीके से उन्हें ये अमाउंट रिसीव होता है?
देखिए, जो ये अकाउंट अमाउंट है, ये जो एकेडमिक फ़ीस है वो तो कॉलेज के सीधे अकाउंट में, कॉलेज के अकाउंट में जाती है।
यहाँ से ही, ठीक।
और जो मेंटेनेंस फ़ीस है, जिसको मैं आपको एक लाख रुपए बताया, दस हज़ार रुपये महीना, वो बच्चे के सीधे बच्चे के अकाउंट में जाती है।
जी सर। जी सर, जी सर। अच्छा।
तो बच्चे के ही अकाउंट में जाए जाएगी। बच्चे को किसी के आगे पीछे नहीं घूमना, किसी कॉलेज के पीछे नहीं घूमना कि मेरा टेन थाउजेंड आना था वो कहाँ रह गया।
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
बच्चे को बस यही कहूँगा कि आप जो अपना भी अकाउंट दें वो आधार सीडेड हो, प्रॉपर हो, जिससे कि आपकी जो भी मेंटेनेंस फ़ीस आए वो डायरेक्ट आपके ही खाते में आए और डायरेक्ट जो आपकी मेंटेनेंस फ़ीस है वो आपके खाते में आएगी डीबीटी के थ्रू।
डीबीटी के थ्रू आएगी।
बिल्कुल।
ओके। सर कोई हेल्पलाइन नंबर या कोई ईमेल आईडी बच्चे अप्लाई कर देते हैं, आवेदन जब कर देते हैं, उसके बाद में उन्हें बहुत सी समस्याएँ आती हैं, कई बार उन्हें कुछ डाउट्स होते हैं, तो वो सीधे आपकी टीम से बात कर सकें, अपने डाउट्स क्लियर कर सकें, अपनी जो भी शंकाएँ हैं आपसे पूछ सकें, तो ऐसा कोई हेल्पलाइन नंबर या कोई आपका ईमेल आईडी जो बच्चे हमारे श्रोता इस समय, हमारे दर्शक इस समय जान सकें?
बिल्कुल, हमारी जो हेल्पलाइन नंबर है वो आप लिख सकते हैं, ज़ीरो वन वन दिल्ली का कोड है, two nine five eight one zero five one, जो हमारी हेल्पलाइन वर्किंग आवर्स में खुली रहती है और वो अटेंड करते हैं हम, और बच्चे की जो भी कोई परेशानी है हम उसको दूर करते हैं। और दूसरा जो हमारी ईमेल आईडी है J K admission two zero two four at the rate A I C A I C T hyphen India dot O R G. मैं दोबारा बताना चाहूँगा, J K admission two zero two four at the rate A I C T hyphen India dot O R G. इसके ऊपर आप अपनी क्वेरीज डाल सकते हैं। कोई भी आपको दिक्कत हो तो ए आई सी टी आपकी सभी क्वेरीज का बड़ा सफलतापूर्वक और बड़े सही ढंग से उत्तर देगा, जिससे कि आपको कोई भी परेशानी ना हो।
उनके सारी समस्याओं का। सर, हमारे कार्यक्रम में शामिल होने के लिए और हमारे दर्शकों को इस विशेष और लाभकारी योजना के बारे में इतनी विस्तार से जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है कि हमारे दर्शकों को ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। इंस्टीट्यूट्स, फैकल्टी मेंबर्स और छात्रों के लाभ के लिए AICTE से जुड़ी तमाम जानकारियों, योजनाओं और गतिविधियों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। किसी नए विषय और नई जानकारी के साथ हम जल्द हाजिर होंगे। AICTE insights पर आप कार्यक्रम के बारे में अपना फीडबैक हमें कमेंट बॉक्स में भी भेज सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें। नमस्कार।
नमस्कार।